नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। Sushant Singh Rajput की मौत के मामले में आज एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसे सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा, क्योंकि ये जो खुलासा हो रहा है वो Sushant Singh Rajput के कोरियोग्राफर और उनके बहुत ही क्लोज फ्रेंड गणेश ने की है। और उनका ये दावा है कि Sushant Singh Rajput की आत्महत्या नहीं बल्कि उनकी हत्या की गई है और मौत से ठीक पहले उनके घर में पांच छह लोग आए थे उनकी हत्या करने के लिए। और ये जो जानकारी गणेश को मिली है वो उस शख्स ने दी है जिसके पास पहले से ही इसकी जानकारी थी और दिशा सालियान के साथ क्या होने वाला है, सुशांत के साथ क्या होने वाला है, कौन-कौन लोग जुटे हुए थे, ये सारे नाम और सारी साजिश का खुलासा गणेश ने किया। उसने ये भी बताया है कि वो जो लोग Sushant Singh Rajput के घर पहुंचे थे उनमें से ये पांच छह लोग जो थे उनमें से सब के सब फिल्म इंडस्ट्री के नहीं थे, कुछ फिल्म के बाहर से भी लोग आए थे। तो ये खुलासा और वो कौन शख्स है जिसने ये बात गणेश तक पहुंचाई, इसका जब खुलासा, इसके बारे में जब मैं आपको डिटेल दूंगा तो ये सारी कड़ियां जुड़ती चली जाएंगी और ये दिन के उजाले की तरह साफ हो जाएगा कि गणेश जो कह रहा है अगर उसमें जरा सा भी सच्चाई है तो ये जो शक पूरी दुनिया बता रही है कि Sushant Singh Rajput को बहुत ही बेदर्दी से मारा गया है, वो पूरी तरीके से साफ हो जाएगा। इसकी डिटेल मैं आपको आगे दूंगा, लेकिन इस बीच सीबीआई ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। आपको हमने कल बताया था किस तरीके से पांच-पांच घंटे तक Sushant Singh Rajput के परिवार वालों के साथ मिलकर सीबीआई की एसआईटी ने पूछताछ की, कई सारे सबूत, कई सारी चीजें को जमा किया और अब सीबीआई के सूत्रों से यह पता चल रहा है कि चार-चार बैंक अकाउंट्स को अब सीबीआई की एसआईटी खंगाल रही है और उससे कई सारे राज खुलने लगे हैं। कुछ तो फाइनेंशियल बगलिंग का मसला जो ईडी के पास है वो अलग चल ही रहा है। लोग हैरान और परेशान हैं कि जो रिया चक्रवर्ती के फोन में जो व्हाट्सएप चैट्स के जो कुछ टेक्स्ट हैं वो गायब क्यों हुए और उस चैट में क्या था।
मतलब ये कि कई सारे राज छिपाने की कोशिश की गई है। जो लोग ये कह रहे थे कि सुशांत सिंह राजपूत की मौत में खामखा रिया चक्रवर्ती को घसीटा जा रहा है, ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी क्रिएट की जा रही है, एक तमाशा क्रिएट किया जा रहा है, जो आरोप संजय राउत लगा रहे थे कि ये सब जो लोग सीबीआई की मांग कर रहे हैं वो तमाशा है, वो मूर्खता है। आज ये जो सबूत, जो नए, जो भेद खुल रहे हैं, उससे उनको सारे सवालों का जवाब मिल गया है और शिवसेना अब अपना चेहरा छिपाए घूम रही है, क्योंकि गणेश ने जो बताया है वो अपने आप में एक ऐसी कहानी है जिसे सुनकर बिल्कुल ये साफ हो जाता है कि ये एक पूरी तरीके से प्री प्लान्ड मर्डर था। गणेश सुशांत सिंह राजपूत का क्लोज फ्रेंड ही नहीं था, बल्कि वो कोरियोग्राफर भी था। जब उसे मौत के बारे में पता चला तो यह भी उसे पता चला कि एक संदीप सिंह नाम का एक मित्र जो अपने आप में बहुत ही सस्पिशियस कैरेक्टर है, वो खुद ही संदेह के दायरे में है। ये संदीप सिंह जिसने टेलीविजन चैनल पे आकर के अचानक से ये कहना शुरू कर दिया था कि वो सुशांत सिंह राजपूत का बहुत नजदीकी दोस्त है, वो और महेश शेट्टी ये सुशांत के दोस्त हैं बकौल ये संदीप सिंह के। और उसने कहा कि जब उसे ये खबर मिली तो महेश शेट्टी उसके घर पहुंचा और उसके साथ वो मौकाए वारदात पे आया, मतलब सुशांत सिंह के घर पहुंचा और उसके बाद उसने देखा और वो उसने अपनी कहानी जो बताई वो तो अलग है। लेकिन ठीक इस खुलासे के दो दिन बाद कांग्रेस के लीडर संजय निरुपम ने यह दावा किया कि ये संदीप सिंह ये फिल्म मेकर है, वो जब ये खबर आई थी कि सुशांत सिंह राजपूत की मौत हो गई है, तब ये संजय निरुपम के घर में बैठा हुआ था। और ये जो विरोधाभास है दोनों के बयान में, ये अपने आप में बताता है कि ये संदीप सिंह नाम का शख्स कुछ संदिग्ध जरूर है। इसने टेलीविजन पे आकर के अपने आप को सुशांत सिंह राजपूत का बहुत क्लोज फ्रेंड तो बताया ही, लेकिन जब परिवार वालों से इसके बारे में पूछा गया तो परिवार का कोई भी शख्स इसको जानता तक नहीं है, इसे पहचानता तक नहीं है। ये पता नहीं किस तरीके से ये अपने आप को बता रहा था कि वो भी पटना का है, हम भी पटना के, और ये बातें भी आई है सामने कि संदीप सिंह जब मौका वारदात पे पहुंचा तो सुशांत की सिस्टर उनके अलग-अलग दोस्तों के साथ वो सेल्फी ले रहा था, फोटो खिंचवा रहा था, बाकायदा अपनी एक पीआर टीम लेकर के वो आया हुआ था। लेकिन इससे भी ज्यादा खौफनाक बात जो इस जांच से सामने आई है कि ये संदीप सिंह जैसे ही सुशांत सिंह के घर पहुंचता है और he takes control of the whole situation. कहने का मतलब ये कि ये सिद्धार्थ पिटानी ने बताया कि संदीप सिंह आता है और वो खुद को परिवार का और सुशांत सिंह का बहुत ही करीबी बताता है और वो पुलिस वालों को इंस्ट्रक्शंस देने लगता है। अब तो सवाल ये भी उठ रहे हैं कि जो सुशांत सिंह राजपूत की लाश को उठाने के लिए जो पुलिस वाले आए थे, जो एम्बुलेंस वाले आए थे, वो लोग कौन हैं? क्या वो रियल सेंस में वो पुलिस वाले हैं या फिर कोई बहरूपिये लोग थे? क्योंकि इसमें कई और भी तस्वीरें सामने आ रही हैं। ये बताया जा रहा है कि इस दौरान कोई एक लड़की थी जो एक काले रंग के बैग को लेकर के वहां से वो निकल गई। उस बैग में क्या है, वीडियो में तो साफ दिख रहा है कि उस, कोई शख्स उस काले बैग को लेकर के भाग रहा है, लेकिन उसके अंदर क्या-क्या चीज है ये अब तक पुलिस, Mumbai पुलिस को पता नहीं चल पाया है, ना ही Mumbai पुलिस ने इस पे उसकी तहकीकात की है। और यह भी बताया जा रहा है कि डेड बॉडी को, सुशांत की बॉडी को कूपर हॉस्पिटल लेकर के जाना है। इस हॉस्पिटल का रिश्ता ठाकरे परिवार से है और पुलिस इसे सबसे नजदीकी हॉस्पिटल जो लीलावती है वहां के बदले कूपर हॉस्पिटल लेके जाएगी। ये इसी संदीप सिंह के कहने पे ले गई वो, क्योंकि वो अपने आप को इस तरह से पोज कर रहा था कि वो परिवार का कोई सदस्य है, जबकि वो पूरी जो सारे दावे इसने टेलीविजन चैनल पे किए वो सब फेक निकले हैं। अब कहानी में एक नया ट्विस्ट आता है जब दिनेश ये दावा करते हैं कि कोई एक शख्स है जो संदीप सिंह के साथ काम करता है। संदीप सिंह भी फिल्म मेकर हैं और उसके साथ काम करने वाले एक शख्स है जो इस कोरियोग्राफर सुशांत के मित्र दिनेश के को वो जानता है और उसने उसके घर आकर इस पूरी कहानी को बताया कि किस तरीके से दिशा सालियान की मौत के बारे में सारे लोगों को मालूम चल चुका था। सुशांत को दिशा सालियान ने फोन करके बताया था कि उसके साथ क्या हुआ है। और तो और उसने, दिनेश का दावा यह है कि संदीप सिंह के साथ काम करने वाला यह शख्स उसे यह भी बताया कि सुशांत सिंह राजपूत ने संदीप सिंह को फोन करके यह सारी जानकारी दे दी कि इस तरह से हुआ है और वो चुप बैठने वाला नहीं है, वो मीडिया के सामने आएगा। मतलब सुशांत सिंह राजपूत दिशा सालियान के केस को लेकर, उसकी मौत को लेकर वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, पूरी दुनिया को बताने वाले हैं। ये बात सुशांत सिंह राजपूत ने फोन करके संदीप सिंह को बताया था। और संदीप सिंह को क्यों बताया था? क्योंकि संदीप सिंह के साथ इनकी जान पहचान तो थी ही, साथ ही साथ संदीप सिंह का रिश्ता दिशा सालियान के साथ भी था। और यही वजह है कि सुशांत सिंह राजपूत से यह गलती हो गई कि सुशांत सिंह राजपूत ने संदीप सिंह को अपनी सारी प्लानिंग, सारी योजना बता दी कि वो ऐसा आगे करने वाला है। और ये संदीप सिंह, इसने क्या किया, इसने उन सारे गुनहगारों को फोन करके बता दिया कि सुशांत सिंह राजपूत ऐसा करने वाला है। ये बात गणेश ने जो बताई है, इससे बिल्कुल साफ है कि एक तो सुशांत सिंह राजपूत की मौत का रिश्ता दिशा सालियान से है और ये जो लिंक जो बन रहा है वो इस तरह से बन रहा है। और संदीप सिंह ने अपने दोस्त के साथ, अगर वो खुद को सुशांत सिंह राजपूत का दोस्त बताता है तो इसने अपने दोस्त के साथ गद्दारी की, उन हैवानों को उसकी प्लानिंग का पूरा जायजा, पूरा पूरा प्लान बता दिया। और इसके बाद गणेश का ये कहना है, और इसलिए पांच छह लोग सुशांत के घर आते हैं और ये इतने बड़े लोग हैं कि जो Mumbai के अंदर कुछ भी कर सकते हैं। उसने और बात कही, उसने कहा कि जो पांच छह लोग आए थे उसमें सब फिल्म इंडस्ट्री के नहीं थे, कुछ फिल्म इंडस्ट्री के बाहर के भी लोग थे। उसने ये दावा किया है कि उसके सुशांत के जो साथ काम करने वाले शख्स ने उन सारे पांच छह लोगों के नाम भी बताए हैं कि उस दिन सुशांत के घर कौन-कौन आया था, जिसे वो दावे के साथ कह रहा है कि जब सीबीआई की टीम उससे पूछताछ करेगी तो वो इस न-, इन नामों का खुलासा भी कर देंगे, वो सीबीआई को इसके बारे में बताने जा रहे हैं। अब सवाल ये उठ रहा है कि ये पांच छह लोग जो आए वो क्यों आए? गणेश का कहना है कि ये लोग अच्छी तरह से जानते थे कि सुशांत सिंह राजपूत बहुत ताकतवर, फिजिकली फिट और कोई भी डिप्रेशन का शिकार नहीं है। वो एक दो लोगों से वो ओवर पावर नहीं होने वाला था और इसलिए ये लोग कुछ, क्योंकि अब ये सवाल भी उठ रहे हैं कि शायद स्टन गन का इस्तेमाल किया गया, जो गले के नीचे जो निशान जो लग रहे हैं दो दो, उससे भी साफ लग रहा है कि कोई बाहर कोई उसको बहुत ज्यादा हाई वोल्टेज करंट डाला गया है, क्योंकि उसका चेहरा भी पैरालाइज नजर आ रहा है। तो कई सारी चीजें, ये जो राज जो अब तक छुपा हुआ था कि किस क्यों, क्योंकि लोग तस्वीरों से कई सवाल उठा रहे थे कि सुशांत के पैर में जख्म के निशान कहां से आए, उसका पैर टूटा हुआ क्यों था, उसके पैर मुड़े हुए क्यों थे, उसका हाथ फैला हुआ क्यों था। तो कहने का मतलब कि जो गणेश दावा कर रहा है और ये जिस तरह से जो इंफॉर्मेशन सामने आ रही है, सीबीआई को अगर वो बताता है तो इसके ऊपर जांच जरूर होगी। और तो और इसके बाद सीबीआई उन पुलिस अधिकारियों को भी पकड़ने की कोशिश करेगी कि जिन्होंने पूरे क्राइम सीन को मछली बाजार बना दिया, कि ये फ्री फॉर ऑल कर दिया, कोई भी आ रहा है कोई भी जा रहा है। तो ये सारे सबूतों को मिटाने की जो साजिश, जिसमें वो पांच छह लोग, वो रसूखदार लोग, वो बॉलीवुड गैंग के लोग, मुंबई पुलिस और महाराष्ट्र की सरकार इसमें शामिल है। और इसीलिए supreme court जब सोमवार को इस केस का फैसला सुनाएगी तो इन तथ्यों के बारे में भी जरूर सोचेगी कि जिन लोगों के पास जो लोग अपील कर रहे हैं कि मुंबई पुलिस इसकी जांच करे, तो ये जो खुलासे हो रहे हैं उससे तो एक बात बिल्कुल साफ है कि सुशांत की मौत के लिए जिम्मेदार वो संदिग्ध लोग ही नहीं हैं, बल्कि मुंबई की पुलिस भी आरोपियों की लिस्ट में सबसे अव्वल दर्जे पे है। महाराष्ट्र की सरकार, वो गृह मंत्री जिसने मौत के तुरंत फौरन एक घंटे में ही उसने डिक्लेयर कर दिया था कि ये एक आत्महत्या है। तो ये खुलासे चौंकाने वाले हैं और सोमवार को supreme court से फैसला भी आने वाला है। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।